अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों। आज हम बनाएँगे पके हुए केले का टेस्टी नाश्ता। नाश्ता बनाने के लिए मैं दो अंडा ले ली हूँ, चार पके हुए केला। दोस्तों, हमारे घर में जब पके हुए केला ज़्यादा पक जाता है तो उसे हम फेंक देते हैं या खाना पसंद नहीं करते हैं छोटे बड़े। तो ये रेसिपी दोस्तों ज़रूर देखिएगा, आज के बाद पके हुए केला भी नहीं फेंकेंगे। तो देखिए, एक मिक्सी जार ले ली हूँ, थोड़ा सा मैं बड़ा ली हूँ। केले का छिलटा निकाल के मिक्सी जार में हम केले को डाल देते हैं। अब हम एक कप गेहूँ का आटा डालेंगे। दोस्तों, आप बोलेंगे गेहूँ का आटा कौन सा यूज़ करते हैं? तो दोस्तों, ज़्यादातर मैं आशीर्वाद का गेहूँ का आटा यूज़ करती हूँ, वो सेहत के लिए भी बहुत फ़ायदा रहता है और हेल्दी भी रहता है। गेहूँ का आटा डालने के बाद मैं दो फोड़ के अंडा मैं डाल दी हूँ। केला दोस्तों मीठा है, अगर आपको कम मीठा खाना पसंद है तो शक्कर मत डालिएगा। हम सबको दोस्तों थोड़ा सा मीठा ज़्यादा पसंद है तो इसमें मैं तीन चम्मच शक्कर डाल दी हूँ। उसी कप से एक कप मैं दूध डाल देती हूँ। अगर आपके पास वनीला एसेंस है तो एक चम्मच डाल दीजिएगा, मेरे पास नहीं था तो मैं कस्टर्ड पाउडर एक चम्मच डाली हूँ, उससे कलर भी बहुत अच्छा रहता है, टेस्ट भी बहुत अच्छा रहता है। एक इलायची का दाना मैं डाल दी हूँ। अब इसे हम बारीक स्मूथ पीस लेते हैं। ये देखिए, इसे मैं बारीक स्मूथ पीस ली हूँ। इसका घोल देखिए दोस्तों, इस तरह घोल रहना चाहिए। घोल को मैं इस इसलिए बार बार दिखा रही हूँ कि इस तरह जब घोल परफेक्ट रहेगा तभी banana pancake बनेगा। तो दोस्तों मैं बनाऊंगी banana pancake, ये बहुत टेस्टी बनता है। तो देखिए घोल परफेक्ट है, तावा हो गया है गरम। छः से सात बूंद तेल डाल के इसे हम अच्छे से पोंछ देते हैं। अब हम जो घोल बनाई थी वो घोल हम थोड़ा सा डाल देते हैं। घोल हम नाप के नहीं डालेंगे, ऐसे ही डायरेक्ट थोड़ा सा घोल हम डाल देते हैं। तो ये देखिए घोल को मैं डाल दी हूँ। तो आज को इस टाइम पे हम स्लो कर देते हैं। स्लो आंच पे इसे हम ढक के एक मिनट तक के पकाएंगे, फुल आंच पे बिल्कुल भी इसे हम नहीं पकाएंगे। तो देखिए स्लो आंच पे एक मिनट के करीब हो गया है। अब जब ये अच्छे से पक जाता है ना तो इस तरह ये देखिए जालीदार हो जाता है। तो चलिए इसे हम पलट देते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसका कलर देखिए कितना अच्छा आया है और बहुत टेस्टी बनता है, बहुत कम समय में बनता है। तो दोनों तरफ इसे अच्छे से पका लेना है। तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं। पहला हमारा banana pancake बनकर हो गया है तैयार। और फिर से आपको मैं दोबारा उसी तरह बना के दिखा देती हूँ। फिर से तेल डाल देंगे, इसे अच्छे से पोंछ देंगे। फिर से हम घोल डाल देते हैं। ये देखिए घोल दोस्तों जितना आपका परफेक्ट रहेगा उतना अच्छा pancake बनकर तैयार होगा। तो इसे भी मैं डाल दी हूँ, एक मिनट इसे भी ढक के इसे भी हम पका लेते हैं। तो इसी तरह हम सभी pancake को बनाकर निकाल लेते हैं।
तो सभी pancake को मैं बना ली हूँ तो इसे हम निकाल लेते हैं, गैस को बंद कर देते हैं। तो दोस्तों, चार केले में पाँच banana pancake बनकर तैयार हुआ है। दो मेरे बच्चे खा लिए हैं, ये तीन बचा हुआ है। ये देखिए, कितना सॉफ्ट और नरम बनता है दोस्तों। इसको खाने के लिए ऊपर से मैं शहद डाल लेती हूँ। शहद के साथ में मेरे बच्चे बहुत अच्छे से खाते हैं। अगर आप चाहे तो चॉकलेट के साथ में इसे भी दे सकते हैं। ऊपर से मैं शहद डाल दी हूँ। इस तरह आप भी बनाकर खाएं, बहुत टेस्टी नाश्ता बनता है। आपको मैं तोड़ के दिखा देती हूँ। ये देखिए कितना अच्छा जालीदार और सॉफ्ट बनता है। तो इस तरह आप भी बनाकर बच्चों को खिलाएं। चैनल पर नए तो चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।